हेलो व्यूवर दिस इस दरुन सैनी एंड वेलकम बैक टू पीटीएस केड एक्सपर्ट आज का जो टोपिक है वो complete massing के बारे में है कि किस तरीके से आप Revit Architecture के अंदर massing की हैप से एक multi-story building बना सकते हैं multi-story mall बना सकते हैं complex बना सकते हैं हम वहाँ पर complete curtain system की बात करेंगे millions की बात करेंगे floor किस तरीके से आप massing के अंदर लगाएंगे किस तरीके से आप अलग-अलग shape में forms बना सकते हैं किस तरीके से आप front पर ACP cladding का यूज करते हैं सब कुछ यहाँ पर cover होने वाला है वीडियो बहुत ही interesting होने वाली है इसलिए वीडियो को last तक जरूर देखिए अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आये हैं तो प्लीज चैनल को subscribe और वीडियो को like कर दीजिए ताकि इसी तरह की interesting वीडियो आपको future में भी मिलती रहे अगर आप हमारी live training से जुढ़ना चाहते हैं जो की batches अभी ongoing है तो हमारे PTSCAD expert Google Play Store से app download कर सकते हैं और वहां से course buy कर सकते हैं इसके अलावा वीडियो के description में भी link given है वहां से भी information ले सकते हैं हमारी app पर Revit MEP, Revit Architecture, Revit Structure, Auto Care, Diploma in Building Design, SketchUp, Civil 3D सभी course is available हैं आप किसी भी course में जिसमें इंफ्रेस्ट्री है आप buy कर सकते हैं और professional level तक सिख सकते हैं इसी के साथ हम करते हैं वीडियो स्टार्ट यहां पर हम Revit open है हमारा अब हम करते हैं start project तो यहां पर क्या होता है मासिंग एंड साइट का हमार पास tab होता है जिस तरीके से architecture, structure, steel system होते हैं उसी तरीके से massing and site का tab होता है site के अंदर क्या होता है complete site design की बात हम कर चुके है पिछली previous वीडियो आप देख सकते हैं या इसके अलावा कुछ नया update होगा तो हम future में भी उसको update करेंगे site design में बट अभी हम massing की बात करने वाले हैं तो massing किस तरीके से हम करना है कोई high rise building design करने है तो उसके लिए यहां पर कुछ भी available नहीं है वो हमें खुद से create करना पड़ता है तो यहां पर हम create करेंगे ठीक है in place mass in place mass में हमें क्या करना है mass पे click करना है अब आप यहां पर क्या करेंगे सिर्फ आपको shape बनाना की किस तरह का आप shape चाहते है तो level में आप जाईए उससे पहले आप क्या करेंगे यहां पर levels generate कर लीजे जितना भी आप building बनाना चाहते है high rise building आप रखना चाहते है तो हम यहां पर height रखते हैं इसकी जो भी आप height mention करेंगे वही हर level के हम height mention कर देंगे वहां से यह हमारा होगया ground floor ठीक है यह हमारा ground floor है यह हमारा first floor है first floor सेम ऐसे ही सभी floor को हम same height पर copy कर लेते हैं या level हम mention कर देते हैं level और 3300 पर हमारे सभी level सजाए 3300 यहां से ले लेते हम pick line जो level बनाने का सबसे easy way है हम यहां पर six to seven floors बना लेते हैं ठीक है यह हमारे पार floor हो गया और मैं last floor को यहां पर name दे रहा हूँ terrace terrace yes तो जो भी हमारे पास floors हैं उनके आप सभी के name भी define कर सकते हैं आप एक proper building बना सकते हैं clear हमने levels बना लिया अब हम यहां से क्या आहां जाते हैं क्या करेंगे हम यहां पर massing and site पर जाते हैं और यहां से in place mass start करते हैं mass one मैंने इसको mention किया mall ठीक है और यहां पर आपके पास lines हैं तो line की helps आप किस तरह का design बनाना चाहते हैं हम यहां पर जो हमारा ग्यारा मिट्र का है बारा मिट्र इस तरीके से हो हमारी shape उसके बाद हमारी 5 feet हमारा internal side में हमारी shape हो और जो की 7 मिट्र तक रहे ठीक है इस तरीके से फिर उसके बाद हमारी shape कुछ इस तरीके से रहेगी तो जो mall है हमारा कुछ इस तरीके से हम बनाने वाले हैं जिस भी concept वे आप काम करेंगे उसी तरीके से यह show होगा यहाँ पर हम इस तरीके से shape बना देटे है उसकी आप round रखना चाहते हैं सिंबल रखना चाहते हैं यह हमारे पास एक fome हो गई अब इस fome में भी कुछ चेंजमेंट करने हैं आपको तो वह भी आप कर सकते है round आपको रखना है यहां से shape तो round रख सकते हैं अगर यही shape आपको चाहिए तो आप select करिए यहां से और यहां से कर दीजे form solid ठीक है 3D में जाके देखे तो आपकी कुछ इस तरीकी की form आ जाएगी ठीक है जैसे आप form solid करेंगे आप कहां तक आपको जाना है जहां तक आप level लेकर जाना चाते हैं वहां सक आप लेकर जा सकते हैं आप यहां से जाएंगे elevation east और कहां पर आपको shape बनाना है हमें इस floor तक बनाना है यह हमारा floor हो गया final and then video में जाके देखिए तो इस तरीके के आपकी एक building आ गई अभी यह जो है 10-10 feet के 70 feet के हमारी building हो गई इसके उपर हम किस तरीके से काम कर सकते हैं हम चाहते हैं कि यह जो हमारी shape है वो थोड़ी front पे रहे कुछ इस तरीके से कि जो हमारा second center point है वहां तक यह shape जाए कुछ इस तरीके से mention होगी ठीक है तो जो हमारा building है वो कुछ inclined shape में रहेगा यहां से यह हमारा इस तरीके से shape रहेगा अब हम क्या करते हैं same building पे हम अलग से materials apply करते हैं curtain system apply करते हैं तो किस तरीके से देखिए यहां पर हम select करते हैं और यहां पर आपके पास mass floor है तो mass floor में हमें जाना है mass floor पे click करना इसके बार roof हो गया terrace ठीक है अब आप देखेंगे यहां पर देखिए partition आ गया आपके जो flooring के partition है तो floor हम किस तरीके से बना सकते हैं massing के अंदर भी यहां पर floor है वो सब आप यूज कर सकते है floor क्लिक क्लिक दो floor हमने क्लिक किए और okay कर दिए create floor तो जो आपके पास floor है वो आगए ठीक है realistic में आप देखना चाहें इसको तो देख सकते हैं दो आपके पास solid floors आगए बट बाकी क्या है जो हमारे नीचे की तरफ अब वो सिर्फ एक shape है तो उसके लिए हम क्या करते है एक भी हमारा यहां से होता है floor design करने का एक भी हमारा next होगा जो कि हम architecture में यहां पर भी कर सकते है floor by face floor by face से हम बाकिये अलग floors बना लेते हैं and then create बात वही है बस बनाने का तरीका अलग है तो इस तरीके से हमने floor generate कर दिये अब जो top level आ रहा है वहां पर हमें क्या करना है roof generate करना है तो हम एक roof का भी example देख लेते हैं massing में भी जाके आप यहां से roof by face यूज कर सकते हैं ठीक है या इसके अलावा आप architecture में भी roof by face का option होता है वहां से यूज कर सकते हैं अब roof by face हमें यूज करना है तो roof by face पे जाईए और select कर दीजिए roof को and then create roof तो आपकी roof भी कुछ इस तरीके से create हो जाएगी clear अब हमें क्या करना है जो हमारा massing का form आ रहा है वह हमें कुछ ऐसा चाहिए कि हमारे proper curtain system भी दिखे ग्लेजिंग भी दिखे प्रोपर जो आपको design चाहिए वह आपको यहां पर show होता रहे तो हम किस तरीके से बनाएंगे देखिए जो हमारा massing आ रहा है यहां पर complete mass है floor और roof आपने देखा कि इस तरीके से आप बना सकते हैं तो यहां पर हमारे पास curtain system होता है ठीक है curtain system या फिर आप massing में भी curtain system होता है आप किसी भी एक face को select करिए वही आपका curtain system बन जाएगा यह हम एक अलग curtain system रखना चाहते हैं तो आप इस पर click कर दीजिए ठीक है इस तरीके से आपकी forms बन जाएगी इन forms जो आपके grades आ रहे हैं जो curtain system पैनल आ रहे हैं वो कितने रखने आपको कम रखने हैं ज्यादा रखने हैं इनका color अलग रखना है आपको तो वह सब आप यहां से कर सकते हैं यहां पर four numbers आ रहे हैं five numbers आ रहे हैं जितने भी आप कम ज्यादा करना च इसको मैं चाहता हूं कि 55 fit के हमारे पास पैनल हो glass के ठीक है and then apply okay तो यह जो आपके पैनल से वो कुछ इस तरीके से adjust हो जाएंगे same ऐसे ही हमें another form चाहिए तो इस वाली form को हम बना देते हैं duplicate edit type duplicate and then okay 1500 by 1500 center में जो है उसको हमने front मान लिया ठीक है अब हम another part की बात करते तो another part में अब क्या करना है वही curtain system यूज करना है one two three four charge system होगे और यहां पर भी हम curtain system ही लगाना ठीक है तो create system में मैं जाता हूं यहां से create system तो जैसे आप click करेंगे create system आपका create हो जाएगा complete आप देख पा रहे हैं कि जो आपकी building है वो complete glass की हो गई है अब मैं इस glass का color change करना चाहता हूं तो हम क्या करेंगे यहां से किसी भी एक tab को select कर लिजी आप tab को select किया edit type में जाईए और यहां से कर दीजे duplicate okay यहां पर glass का जो भी color आप रखना चाहते हैं वो color आप यहां चाहिए कर सकते हैं तो देखे building जो है complete आपकी इस तरीके से show होगी ठीक है तो आप इस तरीके से building का design बना सकते हैं part कर सकते हैं कि हाँ पर इतना portion होने के बाद हम क्या गरते हैं complete staircase स्टेर्केस डिजाइन करते हैं तो कहां से हमारा स्टेर्केस डिजाइन होगा वही ग्राउंड फ्लोर से स्टेर्केस हमें यहां पर डिजाइन करना है तो यहां पर जब भी आपकी बड़ी बिल्डिंग होती है कोई लार्ज स्केल पर बिल्डिंग होती है तो वहां पर हमें दो से तीन स्टेयर और लिफ्ट लोभी भी चाहिए होती है तो हम यहां से स्टेयर केस बना लेंगे ठीक है आर्टेक्चर स्टेयर केस यहां से हमें एक स्टेयर केस हमें यहां से यहां तक चाहिए जो कि हमारे ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पर जाए ठीक है copy, same staircase हमें इस तरफ भी चाहिए, copy and then यहाँ पर भी आपको staircase चाहिए, copy, एक हमें staircase यहाँ चाहिए, ठीक है, same ऐसे ही दो staircase हमें front area पर चाहिए, यहाँ पर, ठीक है CS प्रेस कि हमें और एक स्टेयर हमें यहां चाहिए तो जितनी भी स्टेयर केस यहां पर पोसिबिलिटी है आ सकती है वह सब हमने यहां पर लगा दिए अब स्टेयर केस के एरिया में आपको शाफ्ट भी प्रोवाइड करनी पड़ेगी अदर्वाइस तो फ्लोर तक व आप सब चेंज कर सकते हैं हम लाइव ट्रेनिंग में सब कुछ यहां पर कवर करते हैं तो आप लाइव ट्रेनिंग जोइन कर सकते हैं अगर आप बेसिक से प्रोफेशनल बनना चाहते हैं अदर्वाइस एक ही वीडियो में सब कुछ कवर करना नामुम्किन है तो मासिंग क कौन से प्राज हम cover करने वाले हैं यहां पर हम सभी में shaft provide कर रहे हैं तो जितने एरिया पर आपने shaft provide किया है उतने एरिया में hole provide हो जाएगा जो कि आप complete show कर सकते हैं आपके top floor तक ठीक है सभी को मैंने select किया अब terrace तक जाएगी अमरी staircase तो तो हम terrace यहां पर रखते हैं इसको जिस भी floor पर आप जाएंगे अब वहां पर आपको complete आपकी staircase दिखेगी हर floor पर आपको select कर लीजिए select all सभी staircase हो गई ठीक है अब हम क्या करते हैं यहां से copy paste to align selected levels तो कौन-कौन से लेवल पर फिर्स्ट फ्लोर थर्ड फॉर्थ फिफ्ट शिक्स एंडर टैरेस पर हमें नहीं चाहिए तो ओके हम कर देते हैं यहां से filter apply करते हैं filter का use देख लीजी क्या होता है हमें क्या करना है हमने जो portion बनाया है form की help से वह form हमें remove करना यहां से तो हम form को remove करने के लिए यहां से सभी को uncheck कर देते हैं mass और mass floor को on करते हैं okay and then delete अब देखिए जैसे ही आप इनको delete करेंगे तो जो part है आपका mass flooring का वो सब यहां से हट जाएगा अब देखिए finishing आपकी building में कुछ इस तरीके से finishing आपकी दिखेगी ठीक है इस glass को हमने अभी तक नहीं किया है curtain system भी नहीं किया है glass glazing भी नहीं लगा है तो यहां पर भी आप glazing प्रोवाइड करते हैं simple मैं wall प्रोवाइड करते हैं wall by face ठीक है या फिर आप इसको open रखना चाहते हैं यहां पर complete railing शो करेंगे आप तो वो भी आप apply कर सकते हैं मैं ground floor से ही जो आपका shaft आर था उसका area ground floor प simply किसी भी तरीके से तो वो भी आप यहां से कर सकते हैं कैसे करेंगे हम देखिए यहां पर wall यहां पर wall पर जाईए glass की wall आपको लगानी है curtain system लगाना है तो वो तो easy है जो अभी तक हम लगाते आएं बट हमें क्या करना है यहां से simple pack करना है सिर्फ इस area को तो आप यहां से वो pack भी कर सकते हैं 3D में जाके देखिए select and then move to here अब हम यहां पर क्या करते हैं यह portion हमारी staircase के लिए तो हम यहां पर windows apply कर देते हैं windows apply करने के लिए window और यहां से window का size हम कर लेते हैं 5 bit by 5 feet हमें window चाहिए तो duplicate and then okay अभी जो 600 mm आ रहा रहा है उसको हम 1500 mm कर देते हैं और जो हमा हमारी 5 bit by 5 feet की आ जाएगी select select किया and then Ctrl C copy paste to align कहां कहां पर आपको चाहिए 3rd floor 5th 6th and then okay इस एरिया में जो staircase था आपका उस एरिया में आपकी windows आगे proper clear बाकी complete हमारी glass की building है यहां पर हमें windows लगानी थी तो हमने windows लगा दी staircase इस तरीके से आपकी massing की complete building design होगी अभी जो massing का portion है यहां पर आपको और design करना चाहते हैं वो सब भी आप यहां पर design कर सकते हैं यह पार्ट हमारा रहे गया है तो हम यहां पर massing फिर से लगा के कर सकते हैं बट यहां से आपको एक entry देनी है टोप पे आपका अलग color का glass द करते हैं एक होता है curtain system एक नोर्मली glass तो मैं यहां पर हर एक चीज cover करने वाला हूं तो यहां से हम करते हैं curtain glass curtain glass में जाहिए और जहां से जहां तक आपको glass apply करने वहां पर आप glass apply करते हैं सेम इसी तरीके से इस सेट भी हम apply कर देते हैं तो जो form है वह आपके कुछ इस तरीके से दिखेगी सिर्फ आपको वहां पर level define करना कि कहां से कहां तक आपको glass चाहिए clear select दोनों को हमने select किया यह जहां से हमें कहां तक चाहिए unconnected to terrace apply क्लियर इस तरीके से हमने complete एक building design करती है अब हम क्या करते हैं इंटिरियर पार्ट पे भी आपको कुछ add करना है या lighting add करने या lighting effects देखने हैं तो वह सब भी हम यहां पर कर सकते हैं इतना पार्ट होने के बाद हम क्या करेंगे जहां से आपको entry चाहिए आपकी building के लिए वह entry हम define करेंगे यहां पर हमारा 1500 का पैनल है हमें चाहिए यह जो पैनल है यहां पर inside का डोर हो एक और इस साथ से हमारा outside का डोर हो तो हम इस वाली grid को remove कर देता है remove here ठीक है okay and then remove यह हमारी जो grid है वो remove हो चुकी अब हम क्या करता है tab के card को जहां आपको डोर लगाना है tab select कि हमने and then okay edit type में जाएंगे और यहां से करेंगे duplicate और डोर बना देंगे लोड अब डोर कैसे लगाना है आपको वो सब हम यहां से देखेंगे वही फैमिली में हम है Revit architecture यहां से हम डोर्स पर जाते हैं डोर्स और कर्टेन डोर हमें चाहिए सिंगल पैनल चाहिए तो हमें सिंगल पैनल नहीं लगेगा डबल पैनल लगेगा कर्टेन वोल डबल ग् ले चेंज कर सकते हैं तो एक दोर हमारा रही यह हो किया से मैसे ही एक डूर को यहा से अपड़ कर सकते हैं यह यहां लगाना चाहते है या ऑ ईंसाइट टााइब उप कर सकते हैं तो एक today टूर हो गया एक और वो आट जाने के लिए हो गया ठीक है दो डोर हमने डिजाइन कर दिए अब सेम हमें यहाँ पर कुछ Windows डिजाइन करनी है तो Windows कैसे डिजाइन करते हैं देखिए किसी भी टैब को आप सेलेक्ट कर लीजिए जहां भी आप टैब करना चाहते यह एक यह नहीं इसलेक्ट कर लिया एड़ित ताइब में जाई आप जहां भी आप की विंड़ो बनाना चाहते हैं वहाँ पे आप विंड़ो तरीके से विंड़ो जाएन चाहते हैं अब आपको कुछ पार्शन पर ACP cladding दिखाना है या हम चाहते हैं जो top panel आ रहा है वो कुछ अलग तरीके से दिखे bottom panel कुछ अलग तरीके से अलग color में दिखे ACP shears दिखे tab के साथ आपको select करना है glass या फिर यहाँ पर भी आप same कर सकते हैं select edit type duplicate और मैंने यहाँ पर क्या ACP के नाम से ACP and then okay ACP पहले से यूज है तो हम कोई अधर नाम ले लेते हैं duplicate ACP 3 and then okay ठीक है glass में हम जाएंगे यहाँ से और आप जो भी color define करना चाहते हैं वो यहाँ से color define कर दीजिए यहाँ पर आपके पास families है Autodesk की library है यहाँ से भी आप paint ले सकते हैं तो यहाँ से मैं create new material कर देता हूं और ACP material के नाम से define कर देता हूं ACP ठीक है अब जो भी material यहाँ से आप import करवाएंगे हमारी drawing में वो आपको यहाँ पर दिखेगा texture चाहिए green चाहिए yellow चाहिए वो सब आप यहाँ से ले सकते हैं यहाँ पर जैसे आप apply करेंगे okay करेंगे आपके पास इस तरफ यह जो ACP material है वो आपका यहाँ पर आ जाएगा okay and then okay तो जो आपकी building है वो इस तरीके से दिखेगी yellow panel की yellow panel आपने एक बना दी आप जितने भी panel आप जहां भी select करेंगे जैसे माल लेजी हमें कहीं कहीं पर ACP panel चाहिए तो हम क्या करते हैं इसको elevation में भी आप देख सकते हैं front elevation में चले जाए आप वहां से आपको शो करेगा यह front elevation में आगे जहां पर आपने अलग color से यूज किया है हम इसको realistic करके देखेंगे अभी यहाँ पर क्या करते हैं हम realistic में जाते हैं तो realistic में जो metal आपने लिया वो आपको इस तरीके से दिख जाएगा तो जैसे tap के साथ select करेंगे उसके पास अलग से portion भी दिखेगा तो ACP3 के नाम से अबने बना है जैसे जैसे आप ACP3 करते जाएंगे इस तरीके से design आपके बनते हुए चले जाएंगे ठीक है तो building में आप इस तरीके से design बना सकते हैं जो भी आप चाहें बस आपको काम करना पड़ेगा मेहनत करनी पड़ेगी और आपका design परफेक्ट बन जाएगा ACP and then again ACP तो जिस तरह के design आप बना सकते हैं glazing के साथ आप moment कर सकते हैं वो यहीं पर आप सीख सकते हैं बस आपको practice करना है अगर आप basic से professional सीखना जाते हैं हमारी live training join कर सकते हैं batch अभी ongoing है clear इस तरीके से हमने कुछ designs बना दिये जो हमारी इस shape पर हैं अब जो details देंगे वो details हम same उसी available की एक हमारी overall dimension हमें शो करनी होती है तो वो भी हम यहां से शो कर देंगे ठीक है तो हमारी 19 मेटर के हमारी building हो गई 3D में जाके देखिए आपको design कुछ इस तरीके का दिखीगा clear staircase हमने बनाए glazing में हमने change करके देखा अगर आप और भी कोई changes चाहते हैं कुछ और सीखना च इसको भी हम इसी तरह का ACP पूरा sheet बनाना चाहते हैं तो आप इस तरीके से define कर सकते हैं clear तो यह था हमारा model अब हम क्या करते हैं यहां पे कुछ extraordinary work करते हैं जो की side design का है side design में हम क्या करेंगे यहां पे हमें पूरा lawn दिखाना है greenery दिखानी है और हमें vehicles parking road map सब कुछ यहां मुक्न करने वाले थी चैस bracket सेल शोर करेंगे मासिंगन ही जाते हैं और यहां पर होता हैρ टोपो surface यहां पर आ गय करते हैं जो कि माइन-स itself 1992 में हमारा रहेगा इस तरीके सेंगा Space design कर देते हैं यहां से यहां पर का कि यहां से हम सब रिसन कर देता है इतने पूरा पूरा नहीं पारकिन के लिए और टाइल्स अलग से रहे तो इसका जो मैट्रिल है वो हम डिफाइन कर देते हैं क्रेट न्यू मैट्रियल और यहां पर हम टाइल्स करते हैं ठीक है फ्लोर टाइल यहां पर फ्लोर टाइल आपको जैसी चाहिए यहां से भी आप ले सकते हैं फ्लोरिंग में ऑटोडैस्क ला simple flooring define कर रहा हूं ठीक है then apply okay तो जो हमारी flooring है वो कुछ इस तरीक किया जाएगी ठीक है यहां पर हमारी flooring आ गई अब हम क्या करते हैं यहां पर हम road network show करते हैं road network कहां से show करेंगे हम यहां से और इस तरफ road network show करने के लिए वही sub reason का हम use करते हैं कि हमारा जो road network है वो इस तरीके का रहे front से हमारा road जाएगा इस तरफ भी हमारा इसी तरीके से रहे ठीक है इतना ही हम road network यहां पर show करते हैं फाइल ज्यादा हैवी नहीं करनी है आपको जितना आपका system load लेसके उतना ही फाइल का size रखने है आपको इस तरीके से हमने road network show कर दिया अब इसका जो material है वो हम यहां से road का जो material होता है वही ले लेते हैं हम यहां से black color का एक material ले ले लेते हैं ओके यह हमारा road network हो गया इसी के साथ हम क्या करते हैं यहां पर parking के लिए street lights जो हमें लगानी है वो सब हम यहां पर use कर लेते हैं एक way जो हमारा यहां पर भी जाने के लिए होना चाहिए building में तो वह हम mention कर देते हैं यहां से कि हमारा यहां पर entry के लिए एक way है एक हमारा यह हो गया यहां से part सेम ऐसे ही हमारा एक पार्ट यहां भी हम कर देते हैं जो एक इन के लिए हो गया एक आउट के लिए होगा हमारी parking के cut cut trim here trim here and then okay तो चुब पार्ट है हमारा इस तरीके से design हो गया रोड का अब हम क्या करते हैं यहां पर greenery शो करते हैं विकल सो करते हैं तभी तो लगेगा कि यह रोड है हमारी यह corporate building है तो वह सब हम यहां पर करते हैं इतना पार्ट किलियर है सभी का अगर किसी को भी कोई doubt है या कुछ पूछना चाहते हैं तो आप comment section में लिख सकते हैं वहां पर type कर सकते हैं आपका solution जरूर करने की कोशिस की जाएगी ठीक है next हम क्या करते हैं यहां पर आपको रैविट के अगर component चाहिए तो आप रैविट के लेना जब भी आपको plant लगाने हो otherwise फाइल बहुत ज्यादा है भी हो जाती है तो वर्क करना easy नहीं रहता है फिर ठीक है इस तरफ हम यह plants लगा देते हैं another आपको कोई और plants चाहिए तो आप वो सब भी यूज कर सकते हैं यहां से इस तरीके से आप place कर सकते है plants जो भी आप यहां पर work करना चाहेंगे वो सब आप यहां पर कर सकते हैं बस आपको time देना है और आपका design ready हो जाएगा यहां से आप realistic में देखना चाहते हैं कि किस तरह के plants आपने लग देता हूं जो की काफी अच्छा impact वहां पर provide करेंगे तो यहां से एंस्केब में जाना और asset library में जाना है asset library में आपके पास vegetation का पार्ट रहेगा वहां से आप यूज कर सकते हैं vegetation के पार्ट को जो plants होंगे उसके उपर wind effects हब हर एक effect वहां पर आप आप शो करवा सकते हैं तो हम यहां पर vegetation पर जाते हैं और यह time taking है online चलेगा process तो यहां पर हम site design करने के बाद मिलते हैं यहां तक हमारा model ready है हमने यहां पर कुछ sites के components यूज कर लिए हैं अगर हम इसी वीडियो के अंदर पूरा site design भी cover करें तो बहुत ज्यादा time taking process हो जाएगा बहुत heavy file हो जाते हैं तो इसलिए अगर आप चाहते हैं site design का भी वीडियो तो हम next time बना सकते हैं comment section में आप बता सक देते हैं जैसे एक portion हमारा यहां पर हम light का लगा देते हैं generic की help से ही तो किस तरीके से हम काम करेंगे देखिए model in place generic यहां से generic पर जाना है बिल्कुल thin LED light की तरह तो किस तरीके से हम बनाएंगे देखिए यहां तक यह पार्ट है वो इस तरीके का रहे उसके बाद same ही हमें another side में चाहिए यह इससे भी कम करना चाहते हैं इससे भी कम आप कर सकते हैं ठीक है same part को मैं copy कर लेता हूँ copy एक part मुझे यहां चाहिए जो lighting effect provide करें copy and then another part मुझे नीचे की तरफ चाहिए यहां सेम हमें यहां भी चाहिए ठीक है चार-पार्च हमने कुछ parts बना लिए select copy another side या फिर आप mirror भी कर सकते हैं mirror कहां आपको mirror करना है इस साइट हमें mirror करना है यही part ठीक है तो यहां पर यह part आपका आ जाएगा कुछ इस तरीके से यह आने के बाद हम क्या करेंगे यहां पर define कर पर define करेंगे material का option यहां से आ रहा है हमारे पास add it create new material यहां पर हम कर देते हैं glow के नाम से material बना देते हैं glow तो यहां से आपको नई library open करने है जो कि हमारे पास पहले से बनी हुई है autodesk लाइबरेरी में यहां पर आपको जाने का effect दिख जाएगा ठीक है कि white आपको रखना है green आपको रखना है जिस color में आप shade डालेंगे वह आपको यहाँ पर show जाएगा okay अब इसव एफेक्ट समय यहाँ पर okay दिखेगा okay ठीक है fine अब हम क्या करते हैं हम इसको realistic करते हैं और यहां ठीक है मैं realistic में करता हूँ एक time के लिए इसे file काफी heavy हो जाती है इसलिए हम ज्यादा realistic में वर्क नहीं करते हैं ठीक है तो हम यहां से shaded कर देते हैं फिर से अब जो effects हैं मैं आपको rendering के effects दिखाता हूँ यहां से किस तरह के effect आपको यहां पर show होंगे ठीक है यहां से हम nscape में जाते हैं complete हमने model बना दिया है अब हम nscape में जा रहे हैं ठीक है कौन से view पे काम करना हमें 3D view पे and then start 3D view 1 start nscape time लेगा उसके बाद आपका render proper आपको show कर देगा जो भी आपने design बना है complete perfect आपकी finishing के साथ render होके आपके सामने आ जाएगा ठीक है यह हमारे पास complete model बनके आ गया है तो आप यहां पर वो करके भी देख सकते हैं कि किस तरीके से shift के साथ आप वो करेंगे तो realistic आपको view दिखेगा जो हमने lighting effect लगाए थे वो भी आपको proper दिखेंगे यहां से इस तरीके से upper level पे आपको देखना है तो आप upper level पे देख सकते हैं इस तरीके के हमारी building है जो भी पार्ट आपने यूज किया है वो आपको पार्ट सब कुछ दिखेगा आपको directions चेंज करने है डारेक्शन चेंज करके देख सकते हैं आप upside down आपको जाना है इस तरीके से किसी भी साइड आप एंस्केप का यूज करके rotate करके आप realistic में देख सकते हैं आपकी building को ठीक है यहां पर देखिए आपके जो effects हैं वो कुछ इस तरीके के आपके दिख जाएंगे ठीक है अप ओजिस साइड में आपने कुछ चेंजिमेंट किये थे तो वो भी हम देख लेते हैं यहां से इस तरीके से आप mouse के साथ जाएंगे और जो आपने effects देख सकते हैं इस तरीके से complete आप डिजाइन कर सकते हैं complex mall या जो भी आप high-rise building बनाना चाहते हैं वो सब आप यहां से देख सकते हैं ठीक है complete landscape भी आप सिखना चाहते हैं वो भी हमारी live training में हम cover करते है वीरे landscape and revit architecture complete course live है ongoing है आप बाइ कर सकते हैं इस अलावा अनदर courses भी आप बाइ कर सकते हैं professional द्वारा सिखाये जाते हैं proper basic से professional आपको बनाया जाएगा तो यह था आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज कोमेंट करना ना भूले और अगर कुछ चेंजमेंट करने की जरूरत है तो comment section में जरूर बताईए तो इसी के साथ हम next वीडियो में मिलते हैं तरुन सैनी signing off कर दो